नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल JOB ALERT में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज है इकतीस मई 2020 और दोस्तों TOP 10 CURRENT AFFAIRS की ये सीरीज़ का अपना सेशन नंबर एक सौ बावन है। दोस्तों यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर दोस्तों इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों हमेशा की तरह अपन अपने वीडियो की शुरुआत कुछ मोटिवेशन लाइन के साथ करते हैं। तो आज की अपनी मोटिवेशन लाइन है कि जब आप भगवान से शक्ति मांगते हैं तो वह आपको कठिनाई में डाल देता है ताकि आपकी हिम्मत बढ़े और आप शक्तिशाली बने। तो दोस्तों मेहनत करते रहिए, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। और दोस्तों जो क्वेश्चन ऑफ द डे दिया गया था आपको कल, उसका सही जवाब आप आपको आज हम बताएंगे कि कल जो क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा गया था वो था दोस्तों कि इथोपिया द्वारा किस नदी पर एक मेगा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है जिसने नदी के अनुप्रवाह में स्थित देशों यथा मिस्र तथा इथोपिया के मध्य जल युद्ध की संभावना को बढ़ा दिया है। तो वह है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, नील नदी। नील नदी पर एक मेगा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है और जो जल युद्ध की स्थिति की संभावना हो गई है मिस्र और इथोपिया के मध्य। अफ्रीका की सबसे लंबी नदी नील नदी के जल बंटवारे को लेकर अफ्रीकी महाद्वीप के कई देशों के मध्य एक दशक से अधिक समय से विवाद चल रहा है। वर्ष 2020 के अंत में इथोपिया और मिस्र नील नदी पर जल विद्युत परियोजना के भविष्य को लेकर वाशिंगटन डीसी में बातचीत शुरू करने जा रहे हैं। नील नदी विश्व की सबसे लंबी नदी है। यह भूमध्य रेखा के दक्षिण से निकलकर उत्तरी पूर्वी अफ्रीका से होकर भूमध्य सागर में यह गिरती है। तो दोस्तों जो नील नदी है वह विश्व की सबसे लंबी नदी है। भूमध्य रेखा के दक्षिण से यह निकलती है और उत्तरी पूर्वी अफ्रीका से होते हुए यह भूमध्य सागर में आकर गिरती है। आज का दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक है अपना विश्व थायराइड दिवस। विश्व थायराइड दिवस दोस्तों 25 मई को मनाया जाता है और इसका मनाने का जो उद्देश्य है थायराइड के बारे में जागरूकता फैलाना और थायराइड रोगों की रोकथाम और उपचार के बारे में लोगों को जागरूक करना। तो दोस्तों ध्यान रखना है, विश्व थायराइड दिवस 25 मई को मनाया जाता है। विश्व थायराइड दिवस 2008 में यूरोपीय थायराइड एसोसिएशन ईटीए और अमेरिकन थायराइड एसोसिएशन एटीए के नेतृत्व में अभियान के एक भाग के रूप में शुरू किया गया है, जिसके बाद इसे Latin American thyroid society LATS और Asia Ocean thyroid society association AOTA के साथ मिलकर रोगियों के थायराइड रोग और डॉक्टर और उनका इलाज करने वाले चिकित्सक के लिए इनको मनाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर सेकंड अपना दोस्तों, हाल ही में सुर्खियों में रही चंबा सुरंग का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? चंबा सुरंग, तो दोस्तों ये ध्यान रखना आपको उत्तराखंड, उत्तराखंड राज्य में इसका उद्घाटन किया गया। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से उत्तराखंड में चंबा सुरंग का उद्घाटन किया है। अक्टूबर में इस सुरंग का संचालन शुरू कर दिया जाएगा। इस सुरंग का निर्माण सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने उत्तराखंड की चार धाम परियोजना योजना के तहत किया गया है। गंगोत्री, केदारनाथ, यमुनोत्री और बद्रीनाथ तक कनेक्टिविटी की सुविधा के लिए यह बारह हजार करोड़ रुपए की परियोजना है। ऋषिकेश धरासू मार्ग पर चंबा शहर के नीचे 440 मीटर लंबी सुरंग बनाई गई है। तो बात करें दोस्तों उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड की राजधानी है वह देहरादून और वहाँ के मुख्यमंत्री है वर्तमान में त्रिवेंद्र सिंह रावत जी और राज्यपाल है दोस्तों बेबी रानी मौर्य जी। उत्तराखंड राज्य का गठन 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग करके किया गया था। यह उस समय भारत का सत्ताईसवां राज्य बना था। तो दोस्तों ध्यान रखना है कि उत्तराखंड को उत्तर प्रदेश से अलग करके 9 नवंबर 2000 ईस्वी को बनाया गया था और उस समय यह भारत का सत्ताईसवां राज्य बना था। इसके बाद में नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन, किस भारतीय राज्य ने लाख की खेती को कृषि गतिविधि घोषित करने का निर्णय लिया है? तो दोस्तों इसका सही जवाब है छत्तीसगढ़ ने। छत्तीसगढ़ ने लाख की खेती को कृषि गतिविधि घोषित करने का निर्णय लिया है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने हाल ही में राज्य के वन विभाग के लाख की खेती को कृषि गतिविधि घोषित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इसे जल्द ही कैबिनेट में भी मंजूरी दी जाएगी। हजारों लाख कीट मेजबान पेड़ों की शाखाओं का निवास करते हैं और लाख वर्णक का स्राव करते हैं। छत्तीसगढ़ देश में लाख के प्रमुख उत्पादकों में से एक है। इस कदम से लाख की खेती करने वाले किसानों की उत्पादकता और ऋण उपलब्धता बढ़ेगी। बात करें दोस्तों छत्तीसगढ़ की, तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री वर्तमान में भूपेश बघेल जी और राजधानी सॉरी राज्यपाल है दोस्तों अनुसुईया उइके जी। छत्तीसगढ़ की राज्यपाल है अनुसुईया उइके जी। और दोस्तों छत्तीसगढ़ की राजधानी की बात करें तो राजधानी है दोस्तों रायपुर। और मध्य प्रदेश से अलग करके दोस्तों छत्तीसगढ़ को एक नवंबर 2000 को भारत का छब्बीसवां राज्य बनाया गया था। एक नवंबर 2000 ईस्वी को भारत का छब्बीसवां राज्य बनाया गया छत्तीसगढ़ को। और किससे अलग किया गया था दोस्तों? मध्य प्रदेश से इसको अलग किया गया था। क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों अपना, दक्षिण एशिया के लिए जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम प्रबंधन के लिए विश्व बैंक के प्रैक्टिस मैनेजर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों आभास झा को प्रैक्टिस मैनेजर नियुक्त किया गया है, आभास झा।
भारतीय अर्थशास्त्री आभास झा को विश्व बैंक ने दक्षिण एशिया के लिए जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम प्रबंधन के लिए प्रैक्टिस मैनेजर के रूप में नियुक्त किया है। यह नियुक्ति एक महत्वपूर्ण समय पर की गई है जब भारत में पश्चिम बंगाल और ओडिशा और बांग्लादेश में इन यहाँ पे मिलकर दोस्तों अम्फान जो चक्रवात आया है, इसलिए ये एक नियुक्ति काफ़ी सही समय पर मानी जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, हाल ही में किस देश ने कहा कि वह कोरोना वायरस वैश्विक महामारी से निपटने के लिए पाकिस्तान के प्रयासों में मदद के लिए उसे 60 लाख डॉलर देगा? तो कौन से देश ने कहा है कि वह कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए पाकिस्तान को 60 लाख डॉलर की सहायता देगा? तो अमेरिका। अमेरिका ने पाकिस्तान को 60 लाख डॉलर की सहायता देने की घोषणा की है। पाकिस्तान में फैल रहे कोरोना वायरस के संक्रमण से निपटने के लिए अमेरिका 60 लाख डॉलर की सहायता राशि देगा। अमेरिका ने पाकिस्तान को आर्थिक मदद देने का ऐलान किया है। अमेरिका ने कहा कि यह धनराशि पाकिस्तान को उन स्वास्थ्य कर्मियों को और प्रशिक्षण देने में काम आएगी जो अस्पतालों में कोरोना वायरस संक्रमण के गंभीर हालात वाले मरीजों की देखभाल करते हैं। उन्होंने कहा कि इससे चिकित्सा केंद्रों में कोरोना वायरस फैलने से रुकेगा। बात करें दोस्तों अमेरिका की, तो अमेरिका की राजधानी है वाशिंगटन डीसी और अमेरिका अमेरिका की मुद्रा है अमेरिकी डॉलर। और अमेरिका के राष्ट्रपति की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप और उपराष्ट्रपति है दोस्तों माइक पेंस। तो अमेरिका के राष्ट्रपति हो गए डोनाल्ड ट्रंप और उपराष्ट्रपति है दोस्तों माइक पेंस। वही दोस्तों बात करें अपन पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री है इमरान खान, राष्ट्रपति है दोस्तों आरिफ अलवी और पाकिस्तान की राजधानी है दोस्तों इस्लामाबाद। क्वेश्चन नंबर छः है दोस्तों अपना, राम किंकर बेज की एक सौ पंद्रहवा, एक सौ पंद्रहवीं जयंती के उपलक्ष्य में ई प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय national gallery of modern art ने प्रसिद्ध मूर्तिकार और चित्रकार राम किंकर बेज की 115वीं जयंती के उपलक्ष्य में ऑनलाइन प्रदर्शनी का आयोजन किया। इस ऑनलाइन प्रदर्शनी का जो शीर्षक था वह था Ram Kinkar Baij journey through silent transformation and expression. इस ऑनलाइन प्रदर्शनी को पांच अलग अलग विषयों portrait, life study, abstract and structural composition, natural nature study and landscape sculptures पर आयोजित किया गया। भारतीय कला में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए उन्हें वर्ष 1970 में भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सात है दोस्तों अपना, शास्त्रीय संगीतकार श्यामला जी भावे का हाल ही में निधन हो गया। उनकी हिंदुस्तानी के साथ साथ कर्नाटक संगीत पर भी अच्छी कमांड थी। हिंदुस्तानी के साथ साथ कर्नाटक संगीत में भी वो अच्छी कमांड थी। उन्होंने भारत के पहले संस्कृत धारावाहिक कादम्बरी का संगीत भी उन्होंने तैयार किया था। भारत का पहला संस्कृत धारावाहिक कादम्बरी, उसका संगीत श्यामला जी भावे ने तैयार किया था। उन्हें कर्नाटक राज्योत्सव पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। उन्हें उभय गुण विदुषी दोनों शैलियों में विशेषज्ञ के खिताब से सम्मानित किया जा चुका है और साथ ही उन्होंने कुछ फिल्मों के लिए भी संगीत तैयार किया, जिसमें पहली संस्कृत फिल्म आदि शंकराचार्य भी शामिल है। क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों अपना, किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में प्रवासी श्रमिकों के कौशल की पहचान करने और रोजगार प्रदान करने के लिए एक प्रवासन आयोग का गठन किया गया है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने घोषणा की है कि वह प्रवासी श्रमिकों के कौशल की पहचान करने और उन्हें रोजगार प्रदान करने के लिए एक प्रवासन आयोग का गठन करेगी। सरकार ने वापसी करने वाले श्रमिकों को बीमा और एक नौकरी सुरक्षा योजना प्रदान करने की भी योजना बनाई है। तेईस लाख श्रमिक और प्रवासी राज्य लौट आए हैं। प्रस्तावित प्रवासन आयोग प्रवासियों उनके कौशल की जानकारी हासिल करेगा और प्रशिक्षण, रोजगार और ऋण सुविधाएं प्रदान करेगा। बात करें दोस्तों उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ जी और राज्यपाल है दोस्तों आनंदीबेन पटेल और राजधानी है दोस्तों लखनऊ। क्वेश्चन नंबर नौ है दोस्तों, साइबर सुरक्षा पर सीबीएसई की हैंडबुक। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने तीन हैंडबुक हाल ही में जारी की है। कौन कौन सी? Cyber safety a handbook for students पहली बुक है दोस्तों handbook cyber safety a handbook for students, second है इन परस्यूट ऑफ एक्सीलेंस और थर्ड है दोस्तों ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स। तो ये तीन हैंडबुक केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने जारी किए हैं, जो सीबीएसई द्वारा शिक्षा के मूल्य आधारित वैश्विक मानकों को अपनाने के लिए बोर्ड द्वारा उठाए गए उपायों पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों अपना, Indian dispute resolution centre IDRC, Indian dispute resolution centre IDRC supreme court के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति ए के सीकरी ने नई दिल्ली में भारतीय विवाद समाधान केंद्र इंडियन डिस्प्यूट रिसोल्यूशन सेंटर का उद्घाटन किया। यह केंद्र ने पूरी तरह से कागज रहित विवाद समाधान वातावरण प्रदान करने के लिए कदम उठाया है। इसके अलावा केंद्र अपने ई मध्यस्थता, ई मेडिटेशन और ई सुलह सॉफ्टवेयर पोर्टल के माध्यम से ई वैकल्पिक विवाद समाधान के रूप में ऑफलाइन सुविधा भी प्रदान करेगा। दोस्तों आज का अपना क्वेश्चन ऑफ द डे है, जिसका सही जवाब दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है और हमारी तरफ से इसका सही जवाब दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। भारतीय सेना में अफसर और महिला शांति दूत उत्तराखंड की किस मेजर को संयुक्त राष्ट्र सैन्य gender advocate of the year के अवार्ड से सम्मानित करेगा? जो संयुक्त राष्ट्र है वो किसको सैन्य gender advocate of the year के अवार्ड से सम्मानित करेगा? इसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है।
दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और PDF डाउनलोड करने के लिए दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप इस वीडियो की PDF डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, चैनल को लाइक कीजिए, सॉरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों यूट्यूब चैनल JOB ALERT को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। Thanks to watching video, all the best.